film कश्मीर फाइल्स के कारण Akshay kumar की फिल्म Bachchhan Pandey को काफ़ी नुकसान भुगतना पड़ रहा है। हम सब जानते हैं कि कश्मीर फाइल्स फिल्म को 500 स्क्रीन्स पर रिलीज किया गया था, लेकिन इस फिल्म का क्रेज ऐसा बढ़ा कि आज की डेट में 4000 से ज़्यादा स्क्रीन्स पर ये फिल्म दिखाई जा रही है। यही कारण है कि Bachchhan Pandey के जो शोज़ है वो ऑटोमेटिकली कम हो गए। इसके अलावा फिल्म Bachchhan Pandey को रिलीज़ किया गया होली वाले दिन। जाहिर सी बात है उस दिन मार्केट बंद रहता है, ज़्यादा लोग बाहर नहीं निकलते हैं, मेट्रो सिटीज़ में निकलते भी हैं लेकिन मूवीज़ देखने नहीं जाते हैं, इसीलिए जो शोज़ रहे वो भी कम रहे और कुछ सिटीज़ में तो लेट नाइट शोज़ ही रहे Bachchhan Pandey के। फिल्म ने पहले दिन तेरह करोड़ की कमाई की है, जो मेकर्स की उम्मीद से काफ़ी कम है। मेकर्स का मानना था कि Bachchhan Pandey फिल्म जिस तरीके की नज़र आ रही है, फिल्म में एक्शन है, एंटरटेनमेंट है, मसाला है, कॉमेडी है, यानी कि कह सकते हैं कि ये एक मास एंटरटेनर फिल्म है। फिल्म को रिव्यूज़ भी अच्छे मिले हैं, लोगों को मज़ा आया है, लेकिन अब स्क्रीन्स ही नहीं है दिखाने को, ज़्यादा शोज़ ही नहीं चल रहे हैं, इसीलिए फिल्म कमाई करे तो भी कैसे करे। यही कारण है कि जहां उम्मीद की जा रही थी कि फिल्म पहले दिन 20 करोड़ तो रिकवर कर लेगी, उसमें से 13 करोड़ ही फिल्म कमा पाई है। और Bachchhan Pandey की कमाई का कंपैरिजन अगर कश्मीर फाइल्स से करें तो भी दोनों फिल्मों की कमाई में बहुत बड़ा गैप है। जहां कश्मीर फाइल्स ने रिलीज होने के आठवें दिन 19 करोड़ से ज़्यादा का बिजनेस किया है, वहीं Bachchhan Pandey फिल्म में सब कुछ होने के बावजूद फिल्म का पहले दिन का बिजनेस कश्मीर फाइल्स के आठवें दिन के बिजनेस से बहुत कम है, तेरह करोड़ पर ही ये फिल्म सिमटी। एक टाइम था जब स्टार्स की फिल्में रिलीज होती थी तो छोटी फिल्मों को स्क्रीन्स नहीं मिलती थी, लेकिन अब टाइम बदल गया है। एक छोटी फिल्म जो कम बजट से बिना किसी बड़े स्टार के या यूं कहे कि कमर्शियल स्टार के रिलीज की गई, वो फिल्म आज इतनी बड़ी बन गई है कि स्टार्स की फिल्मों को स्क्रीन नहीं मिल रही है। इससे बड़ा बदलाव और इससे बड़ी पॉजिटिव बात बॉलीवुड के लिए क्या होगी।